Centurion test के लिए विराट कोहली केवल एक प्रॉपर नेट सेशन करके टेस्ट मैच में उतरे, लेकिन भारत के बल्लेबाजी कोच विक्रम राठौर ने स्पष्ट रूप से कहा कि अपने करियर के इस चरण में पूर्व कप्तान को बहुत अधिक ट्रेनिंग की आवश्यकता नहीं है। कोहली ने प्रिटोरिया के टक्स ओवल में खेले गए एकमात्र तीन दिवसीय इंटर स्क्वाड अभ्यास खेल में हिस्सा नहीं लिया और फोर डे मिनी वेकेशन के लिए यू के में अपने परिवार से मिलने की प्रायर परमिशन के साथ गए। सेंचुरियन की पिच पर जहां काफी उछाल मिल रहा था, कोहली अड़तीस रन बनाकर अच्छी लय में दिख रहे थे, लेकिन बाद में कागिसो रबाडा के स्विंगर ने उन्हें चकमा दे दिया, जिससे भारत ने बारिश से प्रभावित पहले दिन का अंत आठ विकेट पर दो सौ आठ रन पर किया। मंगलवार को यहां दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ पहले टेस्ट की शुरुआती दिन का खेल खत्म होने के बाद राठौर ने कहा, विराट अपने करियर के जिस मुकाम पर हैं, मुझे नहीं लगता कि उन्हें ज्यादा अभ्यास की जरूरत है। वह खूब बल्लेबाजी करता है और खूब ट्रेनिंग करता है, इसलिए अगर उसने कुछ दिन कम अभ्यास किया तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता। हमने देखा वो कितना अच्छा खेल रहा था, ऐसा नहीं लगा कि वो कुछ महीने तक लाल गेंद क्रिकेट से दूर रहे। भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज ने आगे कहा, ये एक अच्छा संकेत है। KL राहुल एक बार फिर इंडिया की पारी संभालने में सफल रहे, जहां दूसरी ओर से विकेटें गिर रही थी। केएल ने पारी को संभाला और राठौर ने उनकी बल्लेबाजी की जमकर तारीफ की। राहुल हमारे लिए संकट मोचन बनते जा रहे हैं। हर बार कठिन परिस्थितियां आती हैं, वो वो व्यक्ति है जो हमारे लिए इसे अच्छी तरह से संभालता है। राठौर ने आगे कहा, कुछ खास नहीं, वो अपने गेम प्लान को लेकर स्पष्ट थे। उन्होंने सही गेंदों का बचाव किया, सही गेंदों पर हमला किया। ट्रैक के बारे में उन्होंने बात की और माना कि रात भर बारिश, तापमान में गिरावट और ट्रैक को एक समय के लिए कवर में रखा गया था, जिसके कारण बल्लेबाजों के लिए डिग्री ऑफ डिफिकल्टी बल्लेबाजी करने में ज्यादा आई। उन्होंने कहा, यह हमेशा चुनौतीपूर्ण रहने वाला था। मौसम एक मुद्दा था। विकेट एक दिन या उससे भी अधिक समय तक कवर में रहा। बल्लेबाजी समूह के रूप में ये हमेशा चुनौतीपूर्ण रहने वाला था। हम कुछ और विकेट हाथ में रखना पसंद करते, लेकिन हमने काफी अच्छा प्रदर्शन किया, अपने बल्लेबाजों के बचाव में राठौर ने कहा।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए स्पोर्ट्स तक ऐप।